जमीनी विवाद में खूनी संगर्ष चले कुलहाडी और फर से लाटियां एक पक्ष गंभी रूप से घायल पहुँचाया गया जिला अस्पताल खबर सुल्तानपूर से है जहां दिनाग 30 अगस्त 2020 को कादिपूर थानक्षेतर के ग्राम मुजाहना के मुर्पट्टी में आज जमीनी विवाद को लेकर एक पक्ष ने दूसरे पक्ष पर भारदार हत्यार से हमला बोल दिया जिस पर दूसरे पक्ष के लोगों को काफी चोटे आई और कुलहारी के वार से एक के सर में गंभीर चोट आई है बताते चलें के पूरा मामला काधिपूर के ग्राम मुजाहना का है जहां गिलीब कुमार उपाध्याये सोत राजेंदर प्रसाद उपाध्याये अपने भाई के साथ अपनी जमीन पर जा रहे थे पहले से घात लगाए बैठे जिसमें मनोच सोनू आदी लोग शामिल थे और इसके पहले ही वह कुछ सोच पे उन्होंने अचानक धारदार हत्यार से हम पर हमला कर दिया जिससे सर में काफी चोटे आई है अब पुलिस के कारवाई रही रही लोग थे पुलिस वाले कुछ ने की अथी तक पुलिस के कोई कारवाई नी और मुझे यहां कम से कम मेरे से में पंज़ा टाके लगे वही और मुझे चक्कड जैसा रहा है बहुत उड़ुटी जैसा लग रहा है अब नाम आजय कुमार काद्या है अनाचेत कादी को ग्राम मुझाना है हम लोग वहां गये थे जमीन दख़डा बिवाद का पवपी से वो लोग आले से घार लागारे बैटे थे उसके बाद जो बिलीप मारा है उनको लोग अरसे से और खुल्हाडी से है अब पर आहरे उसके बाद इंटी बचाने दोतीन लोग गए उनको खिमा है उसके बाद उहां लेकवाल भी खड़े थे वह लोग चलेगे बाद उनको पाजी कुलगे सानमदर आई तो मेरे इधर्भ को जोतीन लोग को पवेखे लेगे लिगा इगगई उसके बाद हम ल तो रिखन के लेगा सुल्थान आप लोगों कुछ खोड़ा कि नहीं खोड़ा वहां को ही लोग जान सकते हैं